त्योहारों का समय है, चतुर्मास शुरू हो रहा है परसों से, उसके बाद सावन आ जाएँगे तुरंत ही। तो सावन में कांवरिये आते हैं, एक बड़ा आयोजन होता है, तमाम दूर दूर से भी आते हैं, पैदल चल के आते हैं। तो यहाँ पर ट्रैफिक की व्यवस्था कैसे होगी, लोगों को किस तरीके से किधर जाना पड़ेगा और क्या किन दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, उस विषय में थोड़ा बताएँ ताकि कांवरियों को भी लाभ हो और जो यहाँ की सामान्य जनता है उसको भी थोड़ा चीज़ें पता चले।
जी धन्यवाद। ये जो आज आगामी सावन का जो महीना शुरू हो रहा है, बरेली जनपद में भी हम लोग कांवड़ के लिए अपने आप को तैयार कर रहे हैं और जो भी व्यवस्थाएँ हैं उसको हम लोग कर रहे हैं। इनको अब करीब एक महीने से तैयारी चल रही है, हमारी तैयारियाँ अंतिम चरण में हैं। और इसमें जो पहली बात तो ये कि जो परंपरागत जो मार्ग थे और परंपरागत मार्गों में ही पूर्व की भांति ही कांवड़ का आगमन होगा। कांवड़ की संख्या ज़रूर बढ़ रही है। अब हम लोग ये प्रत्येक गांव से या प्रत्येक जगह से जहां से जितने कांवड़ और कितने जत्थे जा रहे हैं उनका हिसाब रख रहे हैं। और इसके लिए पहली बार जनपद बरेली में पुलिस अधीक्षक महोदय, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक महोदय के निर्देशन में एक कांवड़ सेल का भी गठन किया गया है। और कांवड़ सेल वो सभी विभागों से कोऑर्डिनेट करेगी और पुलिस के सभी जो है थानों और सर्किल से भी कोऑर्डिनेशन रखेगी और जिसकी जहाँ ज़रूरत हुई उस समय से उनको व्यवस्था उपलब्ध कराएगी और जो पुलिस की जो ड्यूटियाँ लग रही हैं उनको भी कोऑर्डिनेट करेगी। ट्रैफिक डाइवर्जन में इंटर डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन की रामपुर से, शाहजहाँपुर से, बदायूं से क्या कोऑर्डिनेशन चाहिए उसका करना है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि जो कांवड़ के जनपद बरेली में तीन प्रमुख मार्ग हैं, एक कछला घाट से गंगा जी से जल लेकर के जलाभिषेक जलाभिषेक करते हैं अपने यहाँ सातों जो नाथ मंदिर है यहाँ पर, और दूसरा जो है गढ़गंगा से जो है गंगा जी का जल लेकर के हमारे जनपद में आते हैं। कुछ लोग पीलीभीत, शाहजहाँपुर, खीरी और गोला गोकर्णनाथ तक जाते हैं, तो वो रूट है। तीसरा जो है हरिद्वार से बहेड़ी के थ्रू बिलवा बोरा तक आते हैं। यहाँ पर जो है हम लोग कर ये जलाभिषेक के लिए कांवड़िए यहाँ से निकलते हैं। तो ये आप ये मान लीजिए कि जो हमारा कछला घाट वाला रूट है, बदायूं रूट जो है, तो पूरा हमारा पूरी तरह से बंद रहता है। ट्रैफिक उनको कांवड़ को डेडिकेटेड रहता है, कांवड़ या कांवड़ से रिलेटेड वाहन रहते हैं और उन्हीं को हम लोगों ने उसके हिसाब से पूरी तैयारी कर ली है। पूरे सड़क में जो गड्ढे थे वो भर भरवा दिए जिलाधिकारी महोदय ने, और जो सड़क के किनारे जो भी उस तरह की फुटपाथ में समस्याएं थी उनको भी दूर कराया गया है, और जो है बिजली के पोल वगैरह थे सबको इंसुलेट किया गया है। इसके अलावा जो ये जो अति आवश्यक वाहन है, जैसे आंवला से आपका पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स आते हैं शहर में, उसके लिए हम लोग उसको टाइम निकाल करके समय जब कम होता है हम लोग उनको पास कराएंगे। और बाकी भारी वाहनों के लिए पूरी तरह से बंद रहेगा ये रूट बरेली से बदायूं वाला। ये जो ये, रामपुर जनपद की सीमा से जो आता है तो ये शुक्रवार की शाम से और सोमवार की शाम तक का पूरी तरह से बड़े वाहन बंद हो जाते हैं और एक लेन में जो भी ट्रैफिक रहता है एक लेन में हम लोग कर देते हैं हाईवे में और उसके बाद दूसरी लेन से कांवर पूरी तरह से चलते हैं और पूरा हम लोग उसको जो है ज़िले से सकुशल जो बाहर जा रहे हैं उनको भी पास कराते हैं और जिनको ज़िले में जिन मंदिरों में जाना होता है उसको फैसिलिटेट करते हैं पूरी तरह से। हरिद्वार से आने वाली कांवड़ का भी बरेली, देवरनिया, बहेड़ी, देवरनिया, बिलवा भूरा तक जहाँ तक भी जाना चाहते हैं, विलयधाम होते हुए या पीलीभीत की तरफ जाएँ या फिर बीसलपुर रोड या शाहजहाँपुर जहाँ भी जाना चाहेंगे तो उनको फैसिलिटेट करेंगे। तो हमारे बरेली जनपद में रामपुर बॉर्डर से लेकर के बाईपास होते हुए शाहजहाँपुर बॉर्डर तक हम लोग इसमें जो है पूरा एक एक लेन जो है डेडिकेटेड लेन रहती है परंपरागत रूप से, उस लेन में हम लोग कांवड़ को फैसिलिटेट करेंगे। और जो बड़े जो वाहन आ जाएंगे तो बड़े वाहन तो नहीं चलते हैं, छोटे वाहनों को हम लोग निकालने का उसी लेन से दूसरी लेन से व्यवस्था करते हैं और छोटे वाहन निकलते हैं। शाहजहाँपुर से और रामपुर से दोनों तरफ से ट्रैफिक लेना बंद हो जाता है, हम लोगों के पास कोई विकल्प नहीं रहता। पीलीभीत की तरफ से हम लोग आवश्यकता अनुसार ट्रैफिक को डाइवर्ट करते हुए बाहर निकालते हैं और भी जैसी समय की परिस्थितियां होंगी उस हिसाब से हम लोग अगल बगल के ज़िलों से कोऑर्डिनेट करके और उसको हम लोग यातायात की व्यवस्था करेंगे। सबसे अनुरोध यही है कि जो ये परंपरागत त्यौहार है, त्योहारों को अपने आस्था और विश्वास के साथ, उत्साह के साथ मनाएं और कहीं कोई ये अगर ये जो अपने साथ में जितने लोग जा रहे हैं सारे लोगों का ख्याल रखें, जो भी वाहन है उसमें जो है जितने संख्या में आ सकते हैं उतने ही बैठें और आराम से अपना जल स्नान करें, जल जल ले करके और अपने आराम से चलते हुए जो भी व्यवस्था है परंपरागत रूप से उसका पालन करेंगे। जनपद बरेली पुलिस हमारे समस्त कांवरियों की व्यवस्था के लिए तैयार है और यातायात पुलिस ने सभी तरह की व्यवस्थाएं कर रखी हैं। रास्ते में कहीं भी किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी और अगर कहीं कोई हमारे पुलिस के जवान हर जगह तैनात मिलेंगे और पूरी व्यवस्था करने के लिए हम लोग तैयार हैं और जो भी ट्रैफिक से रिलेटेड व्यवस्थाएं हैं वो भी हम लोग अच्छे से संपन्न कराएंगे।
धन्यवाद सर, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये थे एसपी ट्रैफिक श्री शिवराज सिंह जी, जो ये बता रहे थे, इन्होंने ट्रैफिक की जनरल व्यवस्था, सामान्य दिनों में जो व्यवस्था है उसके विषय में बताया, साथ ही साथ कांवर के समय में कैसी व्यवस्था रहेगी उसके विषय में भी बताया। सबसे महत्वपूर्ण बात, सड़कों पर हमें और आपको चलना है, अगर सही चलेंगे तभी सही रहेंगे। सही रहने के लिए आवश्यक है कि ट्रैफिक के सारे नियमों का पालन करें, अपनी लाइन में चलें, हेलमेट पहनें और साथ ही साथ ऐसी सुविधा सुविधा ना करें कि दूसरों को भी आपसे परेशानी हो। इन सारे नियमों को।